जय हिंद, वंदे मातरम। एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। एक बार फिर से हम आ पहुंचे हैं लेकर के क्लास इलेवेंथ की मैथमेटिक्स NCERT बुक से एक्सरसाइज 1.4 का क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 9 तक हम लोग पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं। अब पहुंचते हैं हम लोग 10 पर। क्या कह रहा है एक्सरसाइज 1.4 का क्वेश्चन नंबर 10, देखिएगा। कह रहा है यदि x equal to A B C D और y equal to F B D G, तो ज्ञात कीजिए x minus y, x minus y मतलब x के वह अवयव जो y में ना हो। क्या नहीं है? A नहीं है, A नहीं है, B है, देखिए B यहां पे था, C नहीं है, D है और G नहीं, G तो उसका है, यानी B और D हमारा इसमें था। क्या नहीं था? A और C नहीं था। X minus Y में X से A और C हमारा Y में नहीं है। Y minus X देखिए, Y minus X में क्या है? Y minus X कह रहा है कि Y के वह अवयव जो X में ना हो, Y के वह अवयव जो X में ना हो। कौन से अवयव नहीं है? F नहीं है, F कहीं दिख रहा नहीं, B है, B और D है, F नहीं है और G नहीं है। देखिए यहां पे B और D था, F और G नहीं है। तो Y, X intersection Y क्या होगा? X और Y में कॉमन क्या होगा जो अभी तक हम लोग लिखे नहीं? क्या नहीं लिखे? B नहीं लिखे थे और D नहीं लिखे थे। B और D देखिए दोनों में है, तो ये दोनों का इंटरसेक्शन। X minus Y मतलब X के वह अवयव जो Y में ना हो, Y minus X मतलब Y के वह अवयव जो X में ना हो, और X intersection Y मतलब X और Y में जो कॉमन हो, जो उभयनिष्ठ हो। क्लियर हुआ? चलेंगे क्वेश्चन नंबर 11 पर। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 11? कह रहा है आर वास्तविक संख्याएं, आर जो होगा वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। वास्तविक संख्याएं कौन सी होंगी? परिमेय संख्याएं। एक सेकंड है, आर क्या होगा? परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या।
यानी अपरिमेय और परिमेय संख्याओं का योग क्या होगा? वास्तविक संख्या। Q क्या होगा? केवल परिमेय संख्या। Q होगा केवल परिमेय संख्या। अब ध्यान दीजिएगा, कह रहा है R minus Q, तो R के वह अवयव जो Q में ना हो, परिमेय परिमेय दोनों में बचा क्या? अपरिमेय संख्या। यानी R minus Q क्या होगा? अपरिमेय संख्या। अगर R वास्तविक संख्या है, मतलब वास्तविक संख्या क्या? परिमेय और अपरिमेय संख्याएं दोनों होती हैं। Q क्या है? केवल परिमेय संख्या। तो R minus Q क्या होगा? परिमेय दोनों में से निकाल देंगे, केवल R minus Q होगा अपरिमेय संख्या। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 पर। 12 में कह रहा बताइए निम्नलिखित में कथनों में से कौन सत्य है और कौन असत्य। प्रत्येक में हमें बताना है कौन सत्य है कौन असत्य है, और अपना औचित्य भी बताना है। पहला क्वेश्चन कह रहा है 2 3 4 5 एंड 2 3 4 5 और 3 6 ये असंयुक्त हैं? नहीं होंगे, क्योंकि इनका अगर हम इंटरसेक्शन निकालते हैं तो 3 दोनों में क्या होगा? कॉमन होगा। ये असत्य है, असंयुक्त नहीं हो सकता। दूसरे में आएंगे, कह रहा ए ई आई ओ यू और ए बी सी डी असंयुक्त है। असंयुक्त मतलब इन दोनों का कॉमन कुछ ना हो, दोनों का अगर इंटरसेक्शन निकालें तो फाई आ जाए। देखिए यहां पे ए, यहां पे ए कॉमन हो गया, तो ये असंयुक्त नहीं होगा। जैसे कोई भी संख्या दोनों में कॉमन मिला उभयनिष्ठ है तो वह असंयुक्त हो ही नहीं सकता। चलेंगे 2 6 10 14 और 3 7 11 15 में कोई है कॉमन? अगर कोई कॉमन नहीं है तो वो असंयुक्त समुच्चय है। असंयुक्त समुच्चय कौन होता है? वे दो समुच्चय जिनमें कोई भी अवयव कॉमन ना हो, कोई भी अवयव उभयनिष्ठ नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा? वो असंयुक्त समुच्चय। 2 6 10 और 3 7 11 कुछ कॉमन दिख रहा दोनों में? कुछ भी नहीं। अगर इन दोनों का इंटरसेक्शन हमें फाइव मिल रहा है तो यह असंयुक्त हैं। दो संख्याएं देखिए, तीसरे और चौथे में कोई भी कॉमन नहीं है, ना इसमें कोई है ना इसमें कोई है, तो असंयुक्त है। और इन दोनों में एक एक एलिमेंट्स था तो यह असंयुक्त नहीं है। तो आज हम लोग समाप्त कर रहे हैं एक्सरसाइज 1.4।
आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलें अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।